असलाम वाले को में विल्कम बेक टू माइचेनल इस्ट्याग अलीम अधिनात्र दोस्तों अभी 27 में राते हैं और 27 में राते हो अभी में कयाम की नमाज पढ़कर आयो मजीद में अलम्दुलेला मतलब ताजयत की नमाज जो जमात के साथ होती हैं यहां पर एक इसमें रोजे से दस दिन तक रहती है जब तक चांग नहीं देखेगा तब तक रहे हैं लोग मुझे से पुछते अक्सर भाइस त्याग भाई आप शेरी में क्या करते हो कैसे करते हो कैसा रहता है उसमें सेरी के लिए इतिजाब आपको बूस्त क्या देता है तो मुझे आपको एक छोट ऐसे ammैठी फैलायज आपको बिन अबन अबनाती है को आप लोगों पो भी वता सब्नास घ्लच पूर मांवाशाएं जैसे इता और शोट है फिर सब्सक्वित कि आज चांस 90% है आगया लागी मर्दी तो ठीक है मैं आप लोगों को थोड़ी से एक वडियो बता देता हूँ कि आज मेरे लिए इंतिजाम क्या है अभी आप देख सकते हैं ताइं तीन बच के 32 मिनिट 35 मिनिट हो रहे हैं ठीक है तो मैं आपको बता देता हूँ कि आज क्या उपर घड़ी भी देख सकते हैं तो आज आपको मैं बता देता हूँ कि आज मेरे लिए क्या इंतिजाम है ठीक है तो आप लोगों से चोटी से रिक्वेस्ट है कि मेरी चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर ले और पेल के न तो देखिए यह बिर्यानी है जो अभी मुझे घर की बनी हुई है ठीक है तो यह मुझे अभी गरम-गरम दिये और यह एक रियाल की तीन रोटी यहां पर मिलती है बहुती मोटी है यह रोटी एक आदमी एक नहीं खा सकता यादे मेरे लिए अधी मेरे लिए इनव है यह स सलाटे आप देख सकते हैं और यह लेवन है माशारला यह बहुत अच्छा रहता है लेवन यह अलमर आएका जैसे के अपने पास छांस होती हूं थोड़ा पतली रहती है तो यह थोड़ा जाडी है मोटी है मतलब यह बहुत तेस्टी रहता है अब कभी भी आ पर आओ तो ल इनफ है इससे मेरे शेरी हो जाएगी बाद में अभी शाड़े चार बज़े यह बहुत अब शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए प्लीज आप चैनल पर जरूरा आते हैं लेकिन सस्क्राइब करना भूल जाते हैं तो प्लीज आप से एक छोटी से रिक्वेस्ट है कि कर लें ठीक है नहीं बहुत बहुत सुक्रिया चलिया लाफिज महस्सलामाद